एक मद 7,130 रुपे में बेचा जाता है जिससे 15 प्रतिशत लाब होता है इस मद का लागत मूल रुपे में क्या है और चार आप्शन दिये हैं और इन आप्शन को देखते हुए मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा हूं कि इसका अंसर 6200 ठीक है कैसे मैं इतना जल्दी किया जरा मैं समझाता हूं देखिए पहली बात तो यह कि 15% प्रॉफिट हो रहा है तो या तो आप मल्टिप्लाइंग फैक्टर यूज़ करके डिवाइड करके निकाल दो सवाल में कोई दम नहीं है सवाल कर रहा है यह कॉस प्राइस है यह सेलिन प्र यह कोशन मल्टिप्लाइंग फैक्टर से भी नहीं कल जाएगा पर देखिए जब 15% है तो 15% का स्टैंडर्ट फ्राक्शन मैंने आपको याद रखने को नहीं बोला है आपको याद हो मैंने 10 पढ़ाया 15% का स्टैंडर्ट फ्राक्शन होता है तो कि exactly 15% किसी का करना पड़ेगा ठीक है 1 by 4 1 by 5 फ्राक्शन मुझे दिखने रहा है तो यहां पर देखिए option का इस्तेमाल भी इसको quickly मैंने option का स्टैंडर्ट गया कैसे किया दो जीरो लास्ट में हैं तो एक परसंट की वैलू भी पता है असानी से निकल जाएगा 6200 is more easy to calculate than 6125 और 6250 तो 6200 को कर आप जहां से देखोगे तो आपको पता चलेगा यह गाप जहां से देखो 15 परसंट निकालना है तो आप 15 परसंट जोड के देखते हैं कितना आएगा तो देखे इसको आप कैलकुलेट करते हैं 6200 को देखो जान से 10 परसंट निकालोगे आप इसका पहले तो 620 होगा ठीक है फिर 5 परसंट निकालोगे तो 310 होगा कितनी वैलू आ रही है 7130 मैच कर गया तो इसमें क्या हैंगी 6000 को तो औरली देख सकते हो आप even 6200 को जब 15 परस हो गया आसान ही निकालना तो रहे दिन आप इसमें directly calculate करने जाओ मैं तो कहूंगा आप ऐसे calculate करो तरीका उसको भी करने का है ऐसा कुछ नहीं है मैं दिखा देता हो आपको तो डिरेक्ली करना तो आप ऐसे करोगे 7130 divided by 1.15 cost price होगी आप डिवाइड कर लो कितना हुआ टू ट तो बहतर है आप्शन पर नजर रखें इतने आसान होते हैं कि कुछ भी खास calculation नहीं करनी होती है अंसरा रहते हैं डिविजन भी आसान है मुश्किल नहीं है मैं कर रहा हूं अबर इस्टिल थोड़ा सा option देखने की आदत भी आप डालिए है अगले कोशन देखते हैं